बॉलीवुड गलियारों में आज क्या कुछ है खास, आइए डालते हैं एक नजर बॉलीवुड बस के साथ। हेलो फ्रेंड्स, मैं कीर्ति एक बार फिर से हाजिर हूँ बॉलीवुड की लेटेस्ट अपडेट्स लेकर के। महेंद्र सिंह धोनी की बीवी का किरदार निभाने के बाद लव स्टोरीज में अपने सेंशुअल अंदाज की वजह से इस एक्ट्रेस को मिली ढेर सारी पहचान और आज ये एक्ट्रेस मना रही है अपना जन्मदिन।
बॉलीवुड Actress Kiara Advani ने कल अपना छब्बीसवां जन्मदिन अपने दोस्त और फैमिली के साथ सेलिब्रेट किया। इस दौरान उनकी कुछ खूबसूरत तस्वीरें सोशल मीडिया पर वायरल भी हुई। कियारा ने साल दो हज़ार चौदह में फिल्म फगली से अपना बॉलीवुड डेब्यू किया था। इस दौरान कियारा गोल्डन ड्रेस में बेहद खूबसूरत नजर आ रही थी। इस लुक को सपोर्ट करने के लिए कियारा ने हाई हील्स भी पहनी हुई थी। कियारा बर्थडे सेलिब्रेशन के दौरान काफ़ी ज़्यादा खुश भी नजर आ रही थी। बता दें, हाल ही में कियारा ने लव स्टोरीज में अपने सेंशुअल अंदाज को दिखा करके लोगों का काफ़ी दिल जीता है। इंडियन क्रिकेट टीम के कप्तान रहे महेंद्र सिंह धोनी की जिंदगी पर बनी film M S Dhoni the untold story में कियारा ने उनकी पत्नी का किरदार निभाया था। कियारा के बर्थडे पार्टी में एक्टर सिद्धार्थ मल्होत्रा और विकी कौशल भी पहुंचे थे। Kaira Advani ने हाल ही में नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई फिल्म लव स्टोरी में एक्टर विकी कौशल के साथ नजर आई थी। एक्ट्रेस पूनम ढिल्लों भी इस पार्टी में हिस्सा लेने पहुंची थी। वहीं मॉडल और सिंगर रही सोफी चौधरी भी इस पार्टी में नजर आई। कियारा की बर्थडे बैश में बॉलीवुड एक्टर डीनो मौर्य और श्रद्धा कपूर के भाई सिद्धांत मल्होत्रा भी नजर आए थे।
बढ़ते हैं मनोरंजन की अगली खबर की ओर। फ्लाइट्स की सारी टिकट्स खरीद के Mika Singh ने दिखाया था बौकाल और इसके चलते Mika Singh के घर से चोरों ने उड़ा लिया लाखों का माल।
बॉलीवुड की मशहूर सिंगर Mika Singh के घर से तीन लाख की लूट की खबर सामने आई है। इस मामले में मीका के मैनेजर ने अंकित नाम के एक लड़के पर चोरी का आरोप लगाकर एफ I R भी दर्ज करवाई है। एफ I R के अनुसार सत्ताईस साल का अंकित वासन पिछले दस साल से मीका के लिए काम कर रहा है। खबर है कि उसी ने पचहत्तर ग्राम ज्वेलरी और एक लाख रुपए कैश चुराए हैं। ज्वेलरी की कीमत करीब दो लाख रुपए बताई जा रही है। कहा जा रहा है कि घटना के बाद से ही उनका नौकर घर से लापता है। पुलिस ने जांच शुरू कर दी है और सी सी टी वी कैमरे के जरिए ये पता लगाने की भी कोशिश की जा रही है कि उनके अपार्टमेंट में कौन-कौन आया था। कुछ दिनों पहले मीका ने फ्लाइट के फर्स्ट क्लास की सभी सीटें बुक कर ली थी। फ्लाइट का video भी मीका ने शेयर किया था। उन्होंने कहा था कि दुबई की फर्स्ट क्लास की सारी सीटें मैंने बुक कर ली हैं, जिससे मुझे कोई भी डिस्टर्ब नहीं कर पाएगा। मैंने बड़े सेलिब्रिटीज़ के लिए ट्रेंड सेट किया है, वो भी मुझे फॉलो करेंगे।
बढ़ते हैं मनोरंजन की अगली खबर की ओर। Casting Couch पर Padmavat एक्ट्रेस ने किया बड़ा खुलासा, कहा कई दिनों तक रोती थी मैं और किसी ने आठ महीने तक नहीं दिया था काम।
फिल्म इंडस्ट्री में बड़े लंबे समय से Casting Couch से जूझती आ रही हीरोइनों ने अब उनके खिलाफ आवाज़ उठाना शुरू कर दिया है।
हाल ही में Padmavat में मेहरुनिसा का किरदार निभाने वाली Aditi Rao Hyadri ने Casting Couch को लेकर अपना एक्सपीरियंस शेयर किया। अदिति ने बताया कि स्ट्रगल के दौरान उन्हें कई बार Casting Couch का सामना करना पड़ा। उन्होंने बोला, मैं जब मुंबई आई थी तो मुझे चार महीने में ही काम मिल गया था, लेकिन इसके बाद मुझे Casting Couch का भी सामना करना पड़ा। Casting Couch के चलते मुझे कई फिल्मों को मना करना पड़ा था। मुझे आठ महीने तक काम नहीं मिला। मैं इन सब चीज़ों से टूटी नहीं बल्कि और मजबूत होकर उभरी हूँ। मैं कई दिनों तक रोती रही। मुझे इस बात की हैरानी थी कि कोई मेरे साथ इस तरह का व्यवहार कैसे कर सकता है। अदिति के लिए साल दो हज़ार तेरह काफ़ी मुश्किलों भरा रहा। उन्होंने बताया, इसी साल मैंने अपने पिता को खो दिया था। फिर दो हज़ार चौदह में चीज़ें पटरी पर आने लगी। मैं Casting Couch के अलावा इस बात से भी अपसेट थी कि लड़कियों से लोग किस तरह से पेश आते हैं। अदिति कहती हैं कि उन्होंने हमेशा से इंडस्ट्री में पावर के मिसयूज़ के खिलाफ आवाज़ उठाई है, लेकिन कभी किसी का नाम नहीं लिया। बता दें कि अदिति ने फिल्म इंडस्ट्री में सात साल बिताए हैं। उन्होंने फिल्म ये सारी जिंदगी से डेब्यू किया था।
बढ़ते हैं मनोरंजन की अगली खबर की ओर। चुलबुल, नटखट और हंसमुख Mumtaz को देखकर लाखों दिलों की धड़कनें रुक सी जाती थी। इकहत्तर साल में इतना बदला इस एक्ट्रेस का लुक।
बला की खूबसूरत Mumtaz को भले ही आज लोग भूल गए हों, लेकिन एक समय था जब हर कोई उनकी अदाओं और अदाकारी का दीवाना था। इकहत्तर वर्षीय Mumtaz आज अपने वतन और कर्मभूमि मुंबई से हजारों किलोमीटर दूर रोम में रह रही हैं। Mumtaz वहां अपनी बेटी और दामाद के साथ रहती हैं। Mumtaz तब चर्चा में रही जब उनके निधन को लेकर एक अफवाह फैली। तब रोम से उनकी बेटी तान्या माधवानी ने सोशल मीडिया पर इस खबर को झूठा साबित किया। Mumtaz ने जब से होश संभाला था तब से वो एक अभिनेत्री ही बनना चाहती थी। Mumtaz ने अपने करियर की शुरुआत फिल्मों में छोटे मोटे रोल से की थी। Mumtaz की किस्मत तब बदली जब दारा सिंह ने बॉलीवुड इंडस्ट्री में कदम रखा था। दारा सिंह जैसे बुलंद कलाकार के साथ काम करने के लिए उस समय की सब एक्ट्रेस बचती थी। इसी का फ़ायदा उठाया Mumtaz ने। उन्होंने एक के बाद एक सोलह फिल्में दारा सिंह के साथ की। सोलह में से दस फिल्में ज़बरदस्त हिट साबित हुई। यहाँ से Mumtaz की कामयाबी का सफ़र शुरू हो गया। दारा सिंह के बाद फिर उन्हें देश के सुपरस्टार Rajesh Khanna का साथ मिला और यह दौर अभिनेत्री Mumtaz की ज़िंदगी का गोल्डन टाइम साबित हुआ। भले ही एक्ट्रेस आज इकहत्तर साल की हो गई हो, लेकिन उनके चेहरे की चमक आज भी बरकरार है। Rajesh Khanna और Mumtaz का एक साथ पर्दे पर दिखना कामयाबी की गारंटी माना जाता था। इस जोड़ी ने दो रास्ते, सच्चा झूठा, आपकी कसम, अपना देश, प्रेम कहानी, दुश्मन, बंधन और रोटी जैसी कई सफल फिल्मों में काम किया। ये जोड़ी वास्तविक जीवन में भी काफी करीब थी। संजीव कुमार के साथ फिल्म खिलौना में काम करने के लिए उन्हें फिल्म फेयर का बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड भी मिला था। उन्हें फिल्म फेयर ने लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से भी नवाजा।
आपको हमारा ये शो कैसा लगता है, आप इसके बारे में हमें कमेंट्स करके बता सकते हैं। ऐसी और भी अपडेट्स के साथ मैं हाजिर होती रहूंगी। तब तक के लिए गुड बाय।